Hello students, class 10th mathematics topic कर रहे हैं SURFACE AREA VOLUME। आज एक क्वेश्चन और देखेंगे। ओके, NCERT book निकाल लीजिएगा। फाइन, देखिएगा इसमें exercise 13.3, इसका देखेंगे हम लोग question number 8। Water in a canal 6 metre wide and 1.5 metre deep is flowing with a speed of 10 kilometers per hour. Canal flow हो रहा है। इसको एक्सप्लेन करने से पहले मैंने कैनाल को कैसे अपने को डील करना है, कैनाल को कैसे एज्यूम करना है, कैनाल में जो रेट ऑफ फ्लो ऑफ जो वाटर दे रखा है उसको किस तरह से एज्यूम करना है, ये सब मैंने क्लास नाइन्थ का एक क्वेश्चन है, ठीक है, राइट, उसमें पूरा समझा रखा है। तो अगर आपको लग रहा है कि आप नहीं समझ पा रहे हैं, ठीक है, राइट, तो आप उस क्वेश्चन का वीडियो देखिएगा। अगर वीडियो नहीं है तो आप टीचर इंचार्ज से बोलिएगा कि वो आपको शेयर करेंगे। वो एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है। वहाँ पर कैनाल का पानी सी में गिर रहा है और यहाँ पर इस क्वेश्चन में कैनाल का पानी फील्ड में गिर रहा है, खेत में गिर रहा है, ठीक है, बस इतना सा डिफरेंस है। तो मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। बस में आ गई, अगर नहीं है तो आप टीचर इंचार्ज से बोलिए, वो आपको शेयर करेंगे। ओके, एनीवे, तो हमसे क्या बोल रहे हैं, कैनाल। तो कैनाल कुछ इस तरह से, इसमें पानी बह रहा है, ठीक है, कैनाल हमने बना रखी है ताकि खेतों के पास पानी पहुँच सके उस टाइम पर भी जब बारिश नहीं है, राइट। तो इस तरह से सब जगह खेतों में पानी पहुँच जाएगा, हर जगह फील्ड में पानी पहुँच जाएगा। तो ये जो कैनाल है, ठीक है, इसकी विड्थ, चौड़ाई, ये विड्थ दे रखा है 6 मीटर और डेप्थ भी है, नेचुरली डेप्थ तो होगा, जमीन के ऊपर तो ना फैल रहा है, पानी पूरा अंदर डेप्थ में है, ठीक है। तो डेप्थ कितना दे रखा है, 1.5 मीटर डेप्थ में है। तो अगर मैं इसको एज्यूम करूँ तो आप ऐसा बोल सकते हो ना कि कैनाल क्यूबॉइडल शेप में है। भाई ये देखो आप, ये तो हो गया इसका लेंथ, ये ब्रेथ, ठीक है, it is a two banks of river, दो किनारे हैं, रिवर नहीं कैनाल, ठीक है, और पानी एक डेप्थ में है तो पानी वही शेप ले लेता है जैसा कंटेनर होता है। तो हम उसको एज ए क्यूबॉइडल शेप में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओके, जैसे आप देखो ये पूरा पानी भरा हुआ है, ठीक है, पानी बह रहा है इसमें, ठीक है, ये देखो, राइट, इस तरह से वाटर होगा भरा हुआ। ओके, तो आप मान सकते हैं कैनाल कुछ इस तरह से होगा अगर हम इसको थ्री डी फॉर्म में देखें तो, ठीक है, जो एक क्यूबॉइडल शेप में होगा जहां पर, ठीक है, राइट, इसका जो ब्रेथ है वो सिक्स मीटर है और जो डेप्थ है, ये डेप्थ ये लिखा हुआ है five, one point five metres, ठीक है, इधर क्लियरली लिखा हुआ है, बात में आ रही है। और इसमें जो पानी बह रहा है उसकी स्पीड क्या दे रखी है, टेन किलोमीटर पर आवर, ठीक है, rate of flow of water दे रखा है टेन किलोमीटर पर आवर। तो इसको कैसे इंटरप्रेट करें, मैंने नाइन्थ वाले एग्जाम्पल में बताया, ठीक है, राइट, कैसे इंटरप्रेट करेंगे। जैसे आप क्या करो, ये कैनाल ले लो, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक, है ना, स्पीड क्या दे रखी है, टेन किलोमीटर पर आवर, ये दे रखी है rate of flow of water. तो इसको कैसे समझेंगे, है ना, हम किस चीज को समझ रहे हैं, स्पीड को समझने की कोशिश कर रहे हैं। हमने क्या किया, कैनाल की एक लेंथ ले लो, ये कैनाल है, यहां पर पॉइंट ए मार्क कर दिया, यहां पर बी, हमने ए से नापा पूरा बी तक, तो कितना था, टेन किलोमीटर्स, यहां से लेके यहां तक पूरा टेन किलोमीटर्स, राइट, ए से बी तक। फिर हमने क्या किया, राइट, यहां पर एक गेट लगा दिया बी पॉइंट पे और बंद कर दिया ताकि इससे आगे पानी नहीं जाए, ठीक है, बंद कर दिया। हमने यहां पर एक गेट लगा दिया और पानी को बंद कर दिया, अब इसके आगे पानी नहीं जाएगा। और यहां से पानी आ रहा है, इस तरफ से पानी आ रहा है, यहां से पानी आ रहा है, ठीक है, राइट, फाइन, और पानी भरने दिया इसमें। अब यहां से तो बंद है तो आगे तो जाएगा नहीं, तो पानी भरता जाएगा। और जैसे ही पानी पूरा आ गया, अप टू द ब्रिम भर गया पूरा, ठीक है, राइट, तो यहां पर भी हमने गेट लगाकर बंद कर दिया, बंद। अब यहां से कोई पानी अंदर नहीं आ पाएगा, बंद कर दिया। तो हमने टेन किलोमीटर की लेंथ लेके ब्रेथ सिक्स मीटर और डेप्थ पूरा वन पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है, राइट, और टेन किलोमीटर मतलब मीटर में चेंज करेंगे तो टेन थाउजेंड मीटर्स, ठीक है, इसको बंद कर दिया। अब यहां से बंद, यहां से बंद, ये पूरा पानी भरा हुआ है, राइट। अब आप क्या करो, यहां से तो गेट बंद है ही सही, यहां से खोल दो तो पानी बहना शुरू हो जाएगा। तो ये पूरा पानी एक घंटे में खत्म हो जाएगा। स्पीड का मतलब समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि स्पीड को हम क्वेश्चन में किस तरह से समझेंगे, हम अपने क्वेश्चन में कैसे लें इसको, समझ रहे हैं। तो मैंने क्या बोला कि एक टेन किलोमीटर की लेंथ ले लो कैनाल की, स्टार्टिंग और एंड पॉइंट। पहले एंड पॉइंट पे गेट लगा दो ताकि पानी आगे नहीं निकले, और यहाँ से पानी आने दो। जब पूरा भर जाए तो स्टार्टिंग पॉइंट पे भी गेट लगा दो। अब ये पूरा पानी भरा हुआ है और क्यूबॉइडल शेप में है, राइट। जैसे ही गेट खोलोगे तो पानी एक घंटे में खाली हो जाएगा। इसको स्पीड को हम इस तरह से समझें, राइट, फाइन। तो देखो, तो जैसे मैंने यहाँ से बंद कर दिया, यहाँ से बंद कर दिया तो क्यूबॉइडल शेप में आ गया। तो एक ऐसा क्यूबॉइडल शेप हो गया जिसकी लेंथ 10 किलोमीटर्स है, इंटू थाउजेंड कर देंगे तो 10,000 मीटर्स। ब्रेथ 6 मीटर है और डेप्थ 1.5 मीटर, ठीक है। तो जो बोला है वही लिखा भी है, volume of water fell into field in 1 hour is L into B into H. Volume, ये क्यूबॉइड है, इसका VOLUME कैसे निकालेंगे, मतलब इसके अंदर कितना पानी भरा हुआ है कैसे निकालेंगे, L into B into H. मतलब इसमें से पानी कहाँ गिर रहा है, आप इस तरह से मान लो, यहाँ पे हमने बंद कर दिया और खेत है, इसके जस्ट बाद ही खेत है, आप ऐसा मान लो, और यहाँ से जैसे ही गेट खोलेंगे ये पानी इसमें गिरेगा, राइट। तो एक घंटे में कितना पानी गिर जाएगा, ठीक है, जितना इसमें भरा हुआ है पूरा का पूरा पानी खाली होके कहाँ चला जाएगा, फील्ड में चला जाएगा एक घंटे में। तो एक घंटे में कैनाल का पानी फील्ड में, ठीक है, समझ गया ना, एक घंटे को कैसे लेना है, तो ये पूरा पानी फील्ड में गिर जाएगा एक घंटे में। तो हमने देखा कि एक घंटे में कितना पानी गिरेगा, जितना VOLUME होगा L into B into H. समझ रहे हैं ना। वो नाइन्थ वाला भी देखना, उसमें मैंने कोशिश करी पूरी समझाने की, इधर भी कर रहा हूं मैं, पर वो ज़रूर देखिएगा, ठीक है, राइट। तो हमने क्या बोला, इसके अंदर जितना पानी भरा हुआ है, कितना भरा हुआ है, L into B into H, इतना पानी भरा हुआ है, ये एक घंटे में फील्ड में गिर जाएगा, मतलब फील्ड में पूरा पहुँच जाएगा, पानी पूरा खाली हो जाएगा, पूरा पानी फील्ड में पहुँच जाएगा। एल कितना है, 10,000, ब्रेथ 6, डेप्थ 1.5 और मीटर क्यूब, ठीक है। 1 आवर का मतलब कितना हो गया, 60 मिनट्स। तो 1 आवर में जितना होगा उतना ही 60 मिनट्स में होगा। अच्छा, 1 मिनट में कितना पानी गिरेगा, ठीक है, ये डॉट डॉट का मतलब वही है, volume of water fell into field in 1 minute. 1 minute में कितना गिरेगा, ज्यादा का दे रखा है, 1 का निकालना है तो डिवाइड, पर हमें कितने का निकालना है, 30 मिनट्स का।
क्वेश्चन पढ़ते हैं, देखो क्या बोल रहा है। Okay, how much area will it irrigate in 30 minutes. ठीक है, 30 मिनट्स में कितना पानी गिरेगा, तो एक का दे रखा है, 30 का निकालना है, तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई। ठीक है, फिर 32 कैंसिल हो गया, 30 इंटू टू सिक्सटी, तो ten thousand into six into one point five upon two metre की, तो इतना पानी खेत में गिर जाएगा, राइट। अब खेत में इतने पानी की ज़रूरत क्यों है? एक्चुअली क्या होता है देखो, अगर आप राइस का कल्टीवेशन कर रहे हो, ठीक है, पैडी, ठीक है, राइट, तो उसमें क्या होता है, खेत के अंदर पानी भरा होना चाहिए कल्टीवेशन के लिए। ओके फाइन, अगर आपने कभी देखा हो, है ना, वीडियोस भी होते हैं, तो राइस कल्टीवेशन में खेत में पानी भरा होना चाहिए। ओके फाइन, तो कितना पानी भरा होना चाहिए पढ़ते हैं। तो सपोज हम मान रहे हैं कि राइस का कल्टीवेशन हो रहा है फील्ड में, how much area will irrigate in 30 minutes if 8 centimetre of standing water is needed. जो फील्ड है, फील्ड में कितना पानी होना चाहिए, 8 सेंटीमीटर तक। अब फील्ड, खेत, इसने नहीं बता रखा खेत कैसा है, तो हम कैसा मानेंगे, रेक्टेंगुलर खेत है, कुछ इस तरह से। ठीक है, ये छोटा सा बना हुआ है, ये देखो, अगर ये रेक्टेंगुलर खेत है और इस खेत में हमने 8 सेंटीमीटर तक पानी भर दिया तो क्यूबॉइडल फॉर्म में आ जाएगा ना। ठीक है, पानी भरा हुआ है पूरा, तो आप सोचो वो क्यूबॉइड फॉर्म में ही हो गया फिर तो, जिसमें लेंथ है, लेंथ को हमने कैपिटल एल मान लिया है, ब्रेथ को कैपिटल बी, और कितना पानी भरना है, कितनी हाइट रखनी है पानी की, 8 सेंटीमीटर। तो खेत में क्या करते हैं, साइड में मट्टी से पूरा एक, ठीक है राइट, बाउंड्री बना देते हैं चारों तरफ। ठीक है, मट्टी है, ठीक है, उसको इकट्ठा कर करके कर करके एक बाउंड्री बना देते हैं ताकि पानी नहीं जाए, और 8 सेंटीमीटर की उन्होंने हाइट वाली बाउंड्री बना दी ताकि पानी इसी में रुके। तो किस शेप में आ जाएगा, क्यूबॉइडल शेप में, पास में आ गई। तो अब हम बात कर रहे हैं खेत की, जो खेत है रेक्टेंगुलर शेप में है और इसमें पानी जैसे ही हमने भरा वैसे ही क्यूबॉइडल शेप में आ गया। तो इस खेत में अगर हम 8 सेंटीमीटर तक पानी भरते हैं, ठीक है राइट, तो कितना पानी आएगा, ठीक है, volume of water in field if 8 centimetre of standing water is required, तो कितना हो जाएगा volume, L into B into H, volume of cuboid. तो L into B into H, height कितना आ जाएगा, 8 सेंटीमीटर। पर अगर आप 8 सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करोगे तो डिवाइड बाय 100, तो 0.08 मीटर, तो इधर लिखा हुआ है। और L into B क्या है, Area of field, length और ब्रेड्थ, समझ गए ना भाई। फील्ड तो आपका रेक्टेंगुलर शेप में ही है, पर जैसे आपने उसमें पानी भरा तो ऐसे पानी भर जाएगा ना, तो वो किस शेप में आ जाएगा, क्यूबॉइडल शेप में आ जाएगा। ठीक है, तो एरिया ऑफ फील्ड क्या हो जाएगा, रेक्टेंगुलर शेप है तो लेंथ इनटू ब्रेड्थ, पास में आ गई। ठीक है, चलिए इतना पॉज करके लिखो, फिर अपन आगे बात करते हैं। चलिए भाई, तो आपने लिख लिया होगा। अब मैं इसको थोड़ा रब कर देता हूं और यहां पर हम लोग ऐसा लिख दें, according to the question, according to the question, ये जो आया है volume, area of field into 0.08 equals to this, ठीक है, 10,000 into 6 into 1.5 upon 2। क्या ये वाला और ये वाला दोनों वैल्यू आपस में इक्वल है? समझते हैं। जैसे हमसे क्या बोला, कैनाल से 30 मिनट्स तक हमने पानी छोड़ा, ठीक है, तो 30 मिनट्स तक पानी छोड़ा और किसमें गिरा वो, खेत में। तो हम बोल रहे हैं कितना पानी गिर गया, इतना पानी गिर गया खेत में 30 मिनट्स में, राइट। और वो खेत ये रहा, जो पानी यहां से गिरा वो इसी खेत में गिरा और इतना पानी इसमें भर गया है। ऐसे ही क्वेश्चन में बोला है, इसमें से जितना पानी खोला पूरा खेत में आ गया। तो इस वक्त जो वाटर इसमें भरा हुआ है वो वही है जो कैनाल में से निकला है, कहीं और से थोड़ा आया पानी। तो 30 मिनट्स हमने कैनाल को ओपन रखा, ये वाला गेट है ना, इसको तो यहां से बंद कर दिया, ये वाला गेट ओपन रखा, 30 मिनट्स तक हमने खोल के रखा और वो पानी इधर खेत में आके भर गया, फिर बंद कर दिया उसको। तो जितना पानी 30 मिनट्स में निकला वो कहाँ है, खेत में है। तो that means जो अभी जो वॉल्यूम ऑफ वाटर है फील्ड में वो वही है जो कैनाल में से निकला है। तो कैनाल में से कितना निकला है, इतना, और यही पानी इधर भरा हुआ है। तो इधर जो पानी भरा हुआ है उसका हमने दूसरे तरीके से वॉल्यूम निकाला, L into B into H, तो ये आ रहा है। तो that means ये दोनों ही क्या कर रहे हैं, एक ही बात को डिस्कस कर रहे हैं। ये भी क्या बता रहा है, वॉल्यूम ऑफ वाटर, और ये भी क्या बता रहा है, वॉल्यूम ऑफ वाटर। बस हमने अलग-अलग तरीके से निकाल लिया है, इसलिए दोनों को इक्वेट कर दिया है। अब ये इधर आकर डिवाइड हो जाएगा, एरिया ऑफ आपका फील्ड आ जाएगा। ठीक है, पॉज करके सॉल्व करें इसको।
चलिए भाई, आपने सॉल्व कर लिया होगा इसको, ठीक है। इसके साथ जो असाइनमेंट आएगा उसको ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और अपना ध्यान रखें। बाय।